दर्पणदृश्यमाननगरी तुल्यं निजान्तर्गतं पश्यन्नात्मनि मायया बहिर्वोद्भूतं यथा निद्रया। यः साक्षात् कुरुते प्रबोधसमये स्वात्मानमेवाद्वयं तस्मै श्रीगुरुमूर्तये नम इदं श्रीदक्षिणामूर्तये। तद्दिव्यमव्ययं धाम सारस्वतमुपास्महे यत्प्रसादात् प्रलीयन्ते मोहान्धस्तमसच्छटः। ॐ नमः परमहंसास्वादित चरणकमलचिन्मकरन्दाय भक्तजनमानसनिवासाय श्रीरामचन्द्राय। श्रीराम जय राम जय जय राम। श्रीराम जय राम जय जय राम। श्रीराम जय राम जय राम। द्वारकाधीश भगवान की, सदगुरुदेव भगवान की, हर हर महादेव। किशोर शास्त्री जी ने श्राद्ध के संबंध में सुनाया। सवेरे की सभा का ये प्रश्न था, जिज्ञासा की गई थी कि श्राद्ध पक्ष में श्राद्ध करना क्यों आवश्यक है और क्यों करना चाहिए। तो वो चिट्ठी हमने इनको पकड़ा दी कि आपके मुखारविंद से ये काम ठीक अच्छी तरह से होगा। तो अच्छा विवेचन किया उन्होंने। ये क्या है? शास्त्र है। शास्त्र कहाँ से बोलता है? शास्त्रज्ञ के मुख से बोलता है। शास्त्र से क्या जानते हैं हम? प्रवृत्तिर्वा निवृत्तिर्वा पुंसेन नित्येन कृतकेन वा पुंसाम योनोपदिश्येत तच्छास्त्रम अभिधीयते।
<clears throat> प्रवृत्ति और निवृत्ति, यह करना है, इसमें प्रवृत्त होना है, यह आपको करना चाहिए, और ये नहीं करना चाहिए, शास्त्र उसे दूर करता है। आपको यह काम नहीं करना है और आपको यह करना है। विश्राम करने, रात में सोने के लिए शास्त्र मना नहीं करता, नानथी पड़े छे कि आपको सोना नहीं है, लेकिन शास्त्र आदेश देता है कि ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाना है। ये यहाँ शास्त्र लागू होगा। भक्षा भक्ष में शास्त्र लागू होगा, अयाज्य याजन में शास्त्र लागू होगा, धर्म के पालन में शास्त्र लागू होगा, धर्म का त्याग नहीं करना चाहिए यहाँ शास्त्र लागू होगा। स्वधर्मस्य परित्यागः परधर्मस्य चाक्रिया अयाज्य याजनंचैव तथा भक्षस्य भक्षणम। अभक्ष भक्षण नहीं करना है, यहाँ शास्त्र आ जाएगा। कुछ भी नहीं खाना है आपको। यज्ञ करना है तो कुछ भी नहीं करना है। यज्ञ में वित्त की शुद्धि होनी चाहिए, चित्त की शुद्धि होना होनी चाहिए, पवित्र गो लक वेद लक्षणा गो का घी होना चाहिए। मनमाना नहीं कर सकते हैं। ये शास्त्र हमें प्रवृत्त करता है, करणीयम कर्तव्यम, ये करना चाहिए, ये शास्त्र है। तो श्राद्ध में शास्त्र प्रवेश कराता है, सो करना चाहिए, करना चाहिए। <clears throat> शास्त्र के आदेश का पालन करना हमारा सबसे बड़ा धर्म है। कैसे हम कुछ पाएंगे, किसी भी वस्तु का अधिष्ठान क्या है, तो धर्म का मूल क्या है, धर्म को हम कहाँ से जानेंगे? वेदोखिलो धर्म मूलम, वेदों से ही जानेंगे। वेद ही हमारे धर्म के मूल हैं, धर्म का उपदेश करने वाले हैं, शास्त्र ही हमारे मूल हैं। तो शास्त्रों ने जो विधान किया है उसमें बिना विचार किए ही करना चाहिए। हाँ, समझ में नहीं आ सक आता है, जिज्ञासा है, वो जिज्ञासा को शांत किया जा सकता है। तो ये श्राद्ध की बात है, जो हमारे शास्त्रों ने कहा है वो करना चाहिए। आज <clears throat> Shivanand आश्रम में स्वामी परमात्मानंद जी ने एक सेमिनार का आयोजन किया था, धर्म और विज्ञान। ये बात समझ लेनी चाहिए कि कारण के बिना कोई कार्य कभी नहीं हो सकता। यदि ऊर्जा भी सृष्टि का कारण है और उसी से साइकिल होती है, तो ऊर्जा का कारण क्या हो सकता है?
चेतन अगर है तो चेतनाधिष्ठ, चेतनाधिष्ठान कोई है। रस्सी में, रज्जू में सर्प की भ्रांति हो रही है तो बिल्कुल सही है कि वहाँ रज्जू सर्प नहीं है, लेकिन रज्जू तो है ना। तो <clears throat> रज्जुम दृष्ट्वा कश्चित् बिभेति तस्य भयस्य निराकरणाय अन्यः कश्चित् कश्चित् तं बोधयति रज्जुरीयं नायं सर्पः। इदं वाक्यं श्रुत्वा तस्य भयम् अपैति, उसका भय दूर हो जाता है, लेकिन रज्जू तो दूर नहीं होती है। भय दूर हो जाता है, रस्सी तो वहाँ होती है। रस्सी में जो सांप का भय था वो दूर हुआ, वह दूर हुआ। इसलिए अधिष्ठान चेतन है तो <clears throat> चेतन को चेतना प्रदान करने वाला कोई है। नेत्र है तो नेत्र का जो अधिदैव है सूर्य, वो है, तभी नेत्र दर्शन में सक्षम होते हैं। नेत्र का काम क्या है? रूप का दर्शन करना। रूप का दर्शन, निर्दोष चक्षु ही रूप के संबंध में प्रमाण है। प्रामाण्य बुद्धि वेदेशु साधना नाम अनेकता। साधन अनेक हो सकते हैं, साधना अनेक हो सकती है, उपासना में बहुत भेद हो सकते हैं। तदाराधने अनेक मार्गान विचित्रान, बहुत से मार्ग भी हो सकते हैं, लेकिन उन सब का प्रमाण क्या है? उन सब का प्रमाण वेद शास्त्र ही हैं। किस तरह से? जिस तरह से रूप के संबंध में निर्दोष चक्षु ही प्रमाण है। कोई तर्क कर सकता है कि कि हम हाथ से स्पर्श करके फल बता सकते हैं, ये कौन सा फल है। बहुत से लोग जो नेत्रविहीन होते हैं वो रुपया भी गिन के बता देते हैं कि ये रुपया ये, ये ऐसा है, ये इतना का है, पचास का है, सौ का है, पाँच सौ का है। उस समय जब हमने देखा उन व्यक्ति को, महाशय को, उस समय दो हज़ार का नोट भी चलता था, तो उन्होंने बता दिया था हमको कि दो हज़ार का है, पाँच सौ का है। ये विशेष शक्ति परमात्मा देता है, देता है, लेकिन रंग नहीं बता सकते। कौन सा नोट किस कलर का है, कौन सा फल किस कलर का है। घड़ा है, मिट्टी का है, स्पर्श करके बताया जा सकता है, लेकिन उस घड़ में वो घड़ा, मिट्टी का घड़ा सफ़ेद है कि काला है कि लाल है, ये नहीं बताया जा सकता है बिना चक्षु के। उसमें चक्षु ही प्रमाण है। इसी तरह से हमारी प्रत्येक क्रिया में, प्रत्येक धार्मिक क्रिया में विधि और निषेध लागू होता है। उस विधि निषेध में शास्त्र ही प्रमाण है। हमें संशय होगा, उस संशय का उच्छेद कौन करेगा? शास्त्र ही करेगा। अनेक संशयोच्छेदी परोक्षार्थश्च दर्शकम सर्वस्य लोचनम शास्त्रम न नास्त्यंध एव सः। हाँ? अनेक संशयोच्छेदी परोक्षार्थस्य दर्शकम सर्वस्व लोचनम शास्त्रम यस्य नास्त्यंध एव सः। तो शास्त्र ही उसके लिए प्रमाण है। अनेक संशयों का उच्छेद कहाँ से होगा? जब आपके मन में संशय हो जाएगा श्री राम के संबंध में, श्री कृष्ण के संबंध में, चौबीस अवतारों के संबंध में, दशावतारों के संबंध में, आपकी धार्मिक प्रवृत्ति के संबंध में, श्राद्ध के संबंध में, मुहूर्त के संबंध में, विधि निषेध के संबंध में कहाँ जाएंगे? कौन दूर करेगा? शास्त्र ही दूर करेगा, शास्त्र ही उसमें प्रमाण है। तो इसलिए <clears throat> अनिवार्यता है, अनिवार्यता है। और जो सृष्टि का उपादान कारण है, वो उपादान कारण के पीछे जो कारण है, उस कारण के बिना कोई भी कार्य तो पूरा हो नहीं सकता है। अगर जल है और जल को ही हम सब कुछ मानेंगे तो जल का आगमन कहाँ से हुआ है, कहाँ से उसका उपादान कारण जल का क्या है? तो हम अपने शास्त्र में यदि जाएंगे, आप अपने अनुसार व्याख्यान और जो विज्ञान है, साइंस है, हम लोग तो उसका स्वागत ही करते हैं। हवाई जहाज़ तो आपने बनाया है तो हम उसमें उड़ते हैं, तो निषेध तो नहीं कर सकते ना, नहीं कर सकते। लेकिन उस हवाई जहाज़ को निर्माण करके आप कहाँ उड़ाएंगे? आकाश में। आकाश का निर्माण हम और आप नहीं कर सकते, वो कहाँ से आया? आकाश का निर्माण कैसे हुआ? अगर यहाँ ये समझना होगा तो आपको शास्त्रों में जाना ही पड़ेगा, अगस्त ऋषि में जाना पड़ेगा, भरद्वाज के कौशल में जाना पड़ेगा, भरद्वाज ऋषि के कौशल में जाना पड़ेगा। इसलिए आत्मनः आकाशात् संभूतः। हाँ, आकाश से वायु, वायु से अग्नि, अग्नि से जल, जल से पृथ्वी, पृथ्वी से अन्न, अन्न से पुरुष। ये हम लोगों की परंपरा है और इसमें बहुत विचार है, बहुत उपनिषदों में बहुत विचार हुआ है, पंचाग्नि विद्या के नाम से भी विचार हुआ है और दूसरे दूसरे प्रसंगों से भी खूब विचार किया है। नचिकेता ने भी, अभी स्वामी जी ने दाखला दिया कठोपनिषद का, परांचिखानी व्यतरण स्वयं भी। हमारी इंद्रियों को बहिर्मुख किया गया है। इतना सुंदर शरीर बना करके, जिस शरीर में परमात्मा का साक्षात्कार करने की क्षमता है, इसको बहिर्मुख कर दिया और अंतर्मुख करने का उपाय बताया। करो करो, माचिस तो आपके पास है, अब आप प्रज्वलित कर नहीं करोगे तो आप तो रोते ही रहोगे अंधकार में। अंधकार में तो भय लगता ही है, तो भयभीत होते ही रहेंगे। इसलिए वेदांत में जाना पड़ता है कि अभयम सर्वभूतेभ्यो ददाम एतद् व्रतम मम।
प्रसीदता भगवता भक्ताय प्रोच्यते अभयम सर्वभूतेभ्यो ददामि एतद् व्रतम मम। सर्वभूतेभ्यो अभयम ददामि द्वितीयाद्वै भयम भवति। तो यहाँ जाना पड़ेगा। इसलिए हम उस वस्तु को स्वीकार करते हैं, उस वस्तु को नित्य मानते हैं, उस उस वस्तु को सत्य मानते हैं जो हमेशा हमारे साथ होती है, जो हमें छोड़ रहा है, जो हमें त्याग रहा है, जो हमारे पास से जा रहे है, जा रहा है, वो हमारा नहीं है। हमारा होना हमारा भ्रम था, वह हमारा है, ये हमारा भ्रम था। उस भ्रम को दूर करने के लिए ही शास्त्र हैं, उस भ्रम को दूर करने के लिए वेद पुराण और गुरु और शिष्य की परंपरा है। तो ये शरीर, हम तो अपने शरीर को अपना नहीं मानते ना, ये शरीर हमको छोड़ रहा है, ये प्राण हमको छोड़ रहे हैं। एक बार इन इंद्रियों में आपस में एक बहुत बड़ा विवाद उपस्थित हो गया, कौन बड़ा है। आँखों नेत्रों ने कहा हम बड़े हैं, कर्णेंद्री ने कहा हम बड़े हैं, नासिका ने कहा हम बड़े हैं, हमको बंद करके देख लो मरी जाओगे, श्वास बंद हो जाए तो मृत्यु ही हो जाएगी। रसना ने कहा हम बड़े हैं, हाथ पैर ज्ञानेंद्रियां कर्मेंद्रियां सब आपस में अपने आप को सर्वश्रेष्ठ सिद्ध करने लगे। प्राणात्मा ने कहा कि भैया ऐसा करो, इस शरीर में से एक एक करके निकलते जाओ। केनोपनिषद है ना? हाँ, प्रश्नोपनिषद, प्रश्नोपनिषद, हाँ <clears throat> सही है। तो एक एक करके आप निकलते जाओ, जिसके न रहने पर ये न रहे वही बड़ा है। अपने आप परीक्षा हो जाएगी। तो आंख चली गई तब भी आदमी जिंदा रहा, कर्णेंद्री चली गई, सुनाई नहीं पड़ा तब भी मनुष्य जीवित रहा। किसी रोग के कारण हाथ काट दिए गए तो भी मनुष्य जिंदा रहा, पैर चले गए व्हीलचेयर में आ गया तो भी मनुष्य जिंदा रहा। एक एक इंद्रिय जाती गई तब भी मनुष्य जीवित रहा। अंत में प्राण जाने लगे। जैसे ही प्राण उत्सर्ग होने लगा सारी इंद्रियां जोर जोर से चिल्लाने लगी, आप मत जाइए, आप जाएंगे तो हम सब शून्य हो जाए, अवसन्न हो जाएंगे, सब अवसन्न हो जाएंगे, है ना। इसमें भाष्य है बहुत सुंदर, हम तो सरल शब्द में बता रहे हैं, सरल शब्दों में बता रहे हैं। तो <clears throat> जो हमें छोड़ कर के जा रहा है वो हमारा नहीं है। अब समझ लीजिए कि हमें कौन कौन छोड़ कर के जा रहा है। हमारे रिश्तेदार हमको छोड़ रहे हैं, जिस धन को हमने कमाया वो धन हमको छोड़ रहा है, जिस ज़मीन को हमने खरीदा वो ज़मीन हम ज़मीन का हमें विक्रय करना पड़ा, या किसी ने छीन ली हमसे, या हमने किसी को दे दी। जिस मकान का हमने निर्माण किया उसमें दूसरे लोग रह रहे हैं।
सब तो जा रहा है, सब जा रहा है, न जाने वाली वस्तु कौन सी है? ये मनुष्य सर्वाधिक प्रेम किससे करता है? सर्वाधिक प्रेम अपने आत्मा से ही करता है। यही याज्ञवल्क्य ऋषि का उपदेश है कि सर्वाधिक प्रेम मनुष्य अपने आत्मा से ही करता है। और ऐसे समझने के लिए समझना हो तो सबसे अधिक प्रेम, सबसे अधिक प्रेम मनुष्य धन से करता है, धन से करता है। एक सेठ जी थे, तो व्यापार करके आए, तो लौटे तो थक गए थे, ग्यारह बज गए रात के। श्रीमती जी ने कहा भोजन कर लीजिए। बहुत थक गया हूँ, नींद आ रही है, नहीं करूँगा। और जा कर के गद्दी पे लेट गए। पहले सेठों की टेबल कुर्सी नहीं होती थी, गद्दी होती थी, पुराने लोग जानते होंगे। गादला रहता था, चबूतरा रहता था। दो घंटे बाद मुनीम आया रात को, दरवाज़ा खटखटाया। सेठानी जी ने पूछा कौन है? कहा मुनीम हूँ। क्यों आए हो रात को? सेठ जी तो सो गए। कहा पाँच लाख रुपया लाया हूँ, सेठ जी को देना है। सेठ जी उठ के बैठ गए। कहाँ नींद, कहाँ भोजन, सब गया। और पति पत्नी दोनों, पहले तो छोटे नोट चलते थे, गिनते रहे रात भर। किससे प्रेम करते हैं? तो सबसे अधिक प्रेम मनुष्य धन से करता है, वित्त से करता है। वित्त से अधिक प्रेम अपने पुत्र से करता है। पुत्र से अधिक प्रेम अपने, अपनी इंद्रियों से करता है, और इंद्रियों से प्रेम अधिक प्रेम अपने शरीर से करता है। और प्राणादात्मा प्रिय परः, सबसे अधिक प्रेम मनुष्य अपने प्राणात्मा से ही करता है और किसी से प्रेम नहीं करता। वित्तात् पुत्रा पुत्रात् पिंड पिंड तथेन्द्रियम इंद्रियाच्च प्रियः प्राणा प्राणादात्मा प्रियः परः। नावारे पत्युः कामाय पतिप्रियो भवति, आत्मनस्तु कामाय पतिप्रियो भवति। अरे मैत्रेयी, कोई किसी से प्रेम नहीं करता, सब अपने आपा से प्रेम करते हैं, इससे प्रेम करते हैं। इसको जहाँ जहाँ सुख मिलता है, जहाँ जहाँ भौतिक सुख मिलता है, वहाँ वहाँ संबंध स्थापित करता है, व्यवहार पालन करता है, एक दूसरे का पूरक बनता है, एक दूसरे का पूरक बनता है। सुख की भी परिभाषा समझ लीजिए, सुख किसे कहेंगे? सत्य सुख वही है जिसके बिना आप रह नहीं सकते, वही सुख है। बाकी जो सुख हैं वो जाने वाले हैं, आप जानते भी हैं, वो जा रहे हैं ये आप जानते हैं, लेकिन उसका चिंतन नहीं करते हैं, तो वो जाकर के आते से दिखाई पड़ते हैं, तो आते हैं तो फिर आप स्वीकार कर लेते हैं।
और फिर वो जाते हैं और ये आना और जाना ऐसा लगा रहता है, जिस तरह से हमारा भी आना जाना होता है वैसे ही सुख और दुख का आना जाना भी बना ही रहता है। दुख का आना जाना कैसे बना रहता है? आत्मनः किम निमित्तम दुखम, तो कहा शरीर परिग्रह निमित्तम। शरीर का परिग्रह होता है, शरीर का आना जाना होता है, इसलिए दुख का भी आना जाना होता है। शरीर का आना ही ना हो ऐसा कोई उपाय जानते हैं? तो अगर कोई उपाय है तो हमारी भारतीय संस्कृति में वह उपाय है, हमारे उपनिषदों के पास यह उपाय है, हमारे वेद शास्त्रों में यह उपाय है कि कभी नहीं आना पड़ेगा। क्यों नहीं आना पड़ेगा? क्योंकि जाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। ऐसा कैसे हो सकता है? यहाँ शास्त्र आ जाएगा। त्वन्तु राजन मरिष्येति पशुबुद्धि मिमां जहि न जाता प्रागभूतेद्यो देहवत्वं तो नक्षसि नंक्षसि। राजन तुम मरोगे, इस पशु बुद्धि का तुम त्याग करो। सुखदेव जी महाराज राजा परीक्षित को कह रहे हैं, तुम्हारी मृत्यु होगी, इसका त्याग करो। भगवान भी अर्जुन को कह रहे हैं, प्रायः गीता लोग पढ़ते हैं, यहाँ तो दो दो महीने से गीता का ही पाठ हो रहा है। अर्जुन को भगवान यही तो कह रहे थे, वासांति जीर्णानि यथा विहाय, और भी कई श्लोकों में कहा, अंतवंत इमे देहा। कौन जाता है, किसका अंत होता है? देह का होता है कि आत्मा का होता है? चांडाल ने पूछा भगवत पादाद्य Shankaracharya Ji महाराज से, भगवान से, देह से देह को दूर करना चाहते हो कि आत्मा से आत्मा को दूर करना चाहते हो? अन्नमयादन्नमय अथवा चैतन्यमेव चैतन्यात द्विजवर दूरी कर तुम, किसे दूर करना चाहते हो? ये हमारी हमारे भारतीय संस्कृति और संस्कार में ये ज्ञान और विज्ञान दोनों हैं। ज्ञान ही नहीं, इसमें विज्ञान भी है, वही धर्म विज्ञान है। उस धर्म धर्म विज्ञान को प्राप्त करके हम पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम के चक्र से मुक्त हो सकते हैं। और ये मनुष्य देह प्राप्त भी इसीलिए हुई है, इसी के लिए यह मनुष्य देह प्राप्त हुई है। इसलिए चौरासी लाख शरीरों में इस देह की प्रशंसा पुराणों में की गई है, शास्त्रों में की गई है। ये मानव देह, इसे प्राप्त करके लोक परलोक दोनों का निर्माण कर लेना है।
जो तुम्हें छोड़ रहा है, गौड़पादाचार्य जी महाराज कह रहे हैं, वो तुम्हारा नहीं है। जो वो तुम्हारा स्वरूप भी नहीं है, ऐसा भी कह रहे हैं, वो तुम्हारा स्वरूप नहीं है। तुम्हारा स्वरूप तुम्हें छोड़ ही नहीं सकता। पिछले प्रवचन में भी हमने कहा था कि ये मनुष्य का स्वरूप हमारा जो शरीर है, यानी हम हम मैं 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 स्वयं आनंद स्वरूप है, लेकिन आनंद का भोक्ता हो जाने के कारण, अपने आप को आनंद का भोक्ता मान लेने के कारण हम आनंद को खोज रहे हैं। जो वस्तु हमारे पास है हम उसे खोज रहे हैं। कंठचामी करन न्याये न, कंठचामी कर न्याय के द्वारा हम उसे जानना चाहते हैं। आ, अपने मूल स्वभाव का त्याग नहीं किया जाना चाहिए। ये व्याख्यान में, विवेचन में है, ये मूल में तो ये नहीं है, विवेचन में यह है कि हमें मूल का त्याग नहीं करना चाहिए। <clears throat> एक बार हमने हाँ, अभी की बता देते हैं, स्वामी जी ने खुद, परमात्मानंद जी ने स्वयं अपने प्रवचन में, गीता के प्रवचन में कहा था कि आचार्य परंपरा से ही गीता का ज्ञान आने प्रस्थानत्रयी का ज्ञान प्राप्त करना चाहिए। और वह कहते हुए उन्होंने कहा था कि मूलच्छेद नहीं होना चाहिए। मूल की रक्षा कहाँ से होगी? मूल शास्त्र की रक्षा कैसे होगी? मूल आचार्यों से होगी, मूल आचार्यों से होगी। इसलिए यह जो कहीं कहीं कहा जाता है या सुना जाता है या लोग ये प्रश्न करते हैं कि श्रुतियों में, स्मृतियों में और कुछ परिवर्तन कर दिया जाना चाहिए, यदि यह परंपरा प्रारंभ की हम लोगों ने तो अनवस्था फैल जाएगी। हमारे बाद पचास साल बाद, सौ साल बाद फिर जो हमारी परंपरा में आएंगे, हमारी गद्दी पर आएंगे, वो भी परिवर्तन करेंगे, फिर वो भी परिवर्तन करेंगे। परिवर्तन करते करते दूध में पानी मिल जाएगा, ना दूध रहेगा ना पानी रहेगा। इसलिए मिलावट स्वीकार नहीं की जा सकती, कोई मिलावट नहीं स्वीकार की जा सकती। असली हिंदू नकली हिंदू, असली घी नकली घी नहीं हो सकता। बिल्कुल एक तरफ, बिल्कुल एक तरफ होना पड़ेगा। वो कम संख्या होने के बावजूद भी हम पे भारी पड़ रहे हैं, क्योंकि वो एक तरफ हैं, एक तरफ हैं। इन बातों को समझना है, समझ करके और अपने आचार्यों के पद चिन्हों पर चलने की आवश्यकता है हमें। कम संख्या होते होने के कारण एकता हो जाती है, ये भी एक सिद्धांत है, पूरा नहीं लेकिन एक सिद्धांत है कि संख्या कम होने के कारण एकता हो जाती है। तो उससे डरने की आवश्यकता नहीं है बहुसंख्यकों को, लेकिन विचार तो करना ही पड़ेगा।
विचार करना ही पड़ेगा, हिंदू कमज़ोर क्यों हो रहा है? ये विषय नहीं है यहाँ, लेकिन फिर भी आवश्यक है बोलना ताकि हम लोगों को समझ में आए, आप लोगों को समझ में आए। शासन करने वाले जितनी भी पार्टियां हैं, हिंदू हर पार्टी में चला गया, हर पार्टी को उसने मजबूत दिया, मजबूत किया, हर पार्टी को बल दिया, हर पार्टी को अपना मत दिया, हर पार्टी को चंदा दिया, फंड फाड़ा, पैसा दिया, हम हिंदुओं को कमज़ोर कर दिया। उन पार्टी वालों ने हिंदुओं को कमज़ोर किया। सोच लीजिए आप, अच्छे से सोच लीजिए, और जिसकी समझ में ना आए हमारे पास आ जाइए, फिर से हम समझाएंगे कि कैसे हम कमज़ोर हुए हैं। और यह बात भी जान लेना है, यह बात भी जान लेना अच्छी तरह से कि अभी इतनी कमज़ोरी नहीं आई है कि हमारा कोई नुकसान बहुत ज़्यादा कोई कर सके, यदि हम एक हो जाएं तो। कोई शक्ति, विश्व की कोई शक्ति, विश्व की कोई शक्ति नहीं है। संख्या बल सब स्थान पर नहीं लगता, शास्त्र में संख्या बल नहीं चलेगा, सदाचार में संख्या बल नहीं चलेगा, वेदों के पालन में संख्या बल प्रमाण नहीं है हमारे यहाँ। अव्रतानाम अमंत्राणाम जाति मात्रोपजीवी जीविनाम सहस्त्रशा समेतानाम परिचत्तम न विद्यते। बहुत से अज्ञानी हमारे लिए प्रमाण नहीं हो सकते, एक ज्ञानी ही प्रमाण है, एक ज्ञानी पर्याप्त है। इन बातों पर विचार करना है। देश की संस्कृति और राष्ट्र के संबंध में ये हमारा वक्तव्य है। जहाँ आध्यात्मिकता की बात है और धार्मिकता की बात है, वहाँ तो ये बात है कि विज्ञान की वस्तुओं का साधर्म और वैधर्म, स्वामी करपात्री जी, धर्म सम्राट स्वामी करपात्री जी महाराज कह रहे हैं, है ना। तो वैधर्म माने साधक और बाधक भाव के विज्ञान तत्व की प्राप्ति का सुगम रास्ता है, सुगम भाव है, कर सकते हैं प्राप्त विज्ञान के द्वारा, लेकिन विज्ञान का उत्पादक कौन है, इस बात को समझने की आवश्यकता है। विज्ञान कहाँ से आ रहा है? हमारे मस्तिष्क में। हम चंद्रयान पर चले गए, चंद्रमंडल पर चले गए, हमारा चंद्रयान सफलतापूर्वक विश्व में कोई नहीं वहाँ बैठा सका, और हमारे वैज्ञानिकों ने, भारतीय वैज्ञानिकों ने, इसरो वालों ने वहाँ उसको स्थापित कर दिया। सबसे बहुत बड़ी उपलब्धि है। लेकिन उस वैज्ञानिक के मस्तिष्क में कोई बैठा ना, उन वैज्ञानिकों के मस्तिष्क में कोई बैठा, उसने बैठाया।
मूर्तिकार मूर्ति का निर्माण करता है तो पत्थर में मूर्ति पहले से होती है, जो मूर्ति का भाग नहीं है वो कलाकार उसको निकाल देता है। चित्रकार चित्र बनाता है, ऐसे समझ लो आर्किटेक्ट आप लोगों के मकान का नक्शा बनाता है ना, तो पहले नक्शा का निर्माण यहाँ करता है वो, तभी वो कौन सा पेपर होता है टेबल के ऊपर, उसमें फिर वो अंकित करता है उसे। इसी तरह से, इसी तरह से हमारी ये जो सृष्टि है, अर्थेश्च भिज्ञस्वराट, कुछ भी कहीं नहीं बना दिया गया है सृष्टि में। ये बात समझिए। बहुत लोग तर्क करते हैं कि जिन देशों में धर्म का पालन नहीं होता है वहाँ वो लोग सुखी हैं, ऐसा है वैसा है। तो पाश्चात्य विद्वान जो कह गए हैं उसी को रटा रटाया बोलते रहते हैं। आइए हमारे पास, हम बताएंगे कौन सा सुख है वहाँ और कौन सा दुख है, और हमारे पास कौन सा सुख है, और हम दुख को कैसे दूर भगा सकते हैं और कहाँ तक खदेड़ सकते हैं, समुद्र के पार कैसे कर सकते हैं उस दुख को हम कर सकते हैं, कर सकते हैं। सरल से सरल उपाय हमारे पास हैं सनातन में, और कठिन से कठिन उपाय भी हैं। और हमारे एक राजा तो ऐसे हुए, उन्होंने संकल्प किया कि हम देह के साथ स्वर्ग जाएंगे, देह के सहित स्वर्ग जाएंगे। और विश्वामित्र जी ने कहा हम भेजेंगे। सभी ऋषियों ने तो मना कर दिया था, विश्वामित्र जी ने कहा हम भेजेंगे, और उन्होंने भेज के दिखाया, भेज के दिखा, भले ही वापस आना पड़ा बीजा प्रसंग से, लेकिन भेज करके उन्होंने सिद्ध कर दिया। ये सब शास्त्र हमारे हिंदुओं के लिए, सनातन धर्मावलंबियों के लिए प्रमाण हैं। अयोध्या के नरेश थे, उनका नाम राजा त्रिशंकु था, बड़े प्रतापी राजा थे। पहले अपने गुरु महाराज के पास गए, गुरु महाराज ने मना किया, शास्त्रों में निषेध है, सशरीर स्वर्ग नहीं जा सकते। लेकिन विश्वामित्र जी का और वशिष्ठ जी का मतभेद था, तो विश्वामित्र जी ने कहा हम तो भेज के रहे, उन्होंने मना किया है इसलिए हम भेजेंगे। ये सब <laughs> चला आ रहा है पहले से, तो इस सब में, इस सब में तो आनंद है, <laughs> इस संबंध में आनंद है। अब हमें आनंद प्राप्त करना है अनेकता में एकता स्थापित करने में। अनेकता में एकता कैसे स्थापित की जाती है, की जा सकती है, की जा सकती इस पर, और की जा सकती है, है ऐसा बिल्कुल की जा सकती। थोड़े से समझने की आवश्यकता है, हमें एक होने की आवश्यकता है। हमारे ऊपर कभी कोई शासन नहीं कर सकता है, नहीं कर सकता। इसलिए हमें अपना स्वभाव, हमारा जो सहज स्वरूप है, सनातन का जो सहज स्वरूप है, सत्यव्रतम सत्यपरम त्रिसत्यम सत्यस्य योनिं निहितं च सत्ये सत्यस्य सत्यम ऋत सत्यनेत्रम सत्यात्मकम ताम शरणम प्रपन्ना। ये हमारा सहज स्वरूप है सत्य। सत्य की अवधारणा धारण करना हमारा सहज स्वरूप है। ये सहज स्वरूप हमारा बना रहे, इसको हम जानते रहें और मानते रहें और अपने अपने स्वभाव को न छोड़ें, है ना। जैसे अग्नि का स्वभाव है जलाना, है ना, उदाहरण दिया गया है। पानी का स्वभाव है अग्नि को शांत करना। अभी वेदांत इससे सरल नहीं हो सकता है। हाँ, पाषाण का स्वभाव है पानी में डूबना, पानी का स्वभाव है डुबाना। अब पाषाण को तैरना है, पाषाण को तैरना है, और पाषाण यानी पत्थर, पाषाण એટલે પથ્થર, પથ્થરને તરતા તો આવડતો નથી, तैर ही नहीं सके, कैसे तैराओगे? अब यहाँ विज्ञान आएगा, यहाँ विज्ञान आएगा कि तैरती हुई नाव में पत्थर को रख दीजिए, उस पार हो जाएगा। हम सबको संसार सागर से पार होना है, जाना है यहाँ से, पुनर्जन्म नहीं होना है, वापस नहीं आना है। तो विश्वेश पादाम्बुज दीर्घ नौका, परमात्मा के श्री चरणों के, श्री चरणों की रज को, श्री चरणों को नाव बना लीजिए, संसार सागर से पार हो जाएंगे, फिर हमें वापस आने की आवश्यकता नहीं है, अमृतत्व की प्राप्ति हो जाएगी। वो अमृत ही हमारा स्वरूप है, अमृत ही हमारा स्वरूप है। अमृत को प्राप्त करने के लिए એવું કંઈ નથી કે અમારે ચૌદ રત્નનો મંથન કરવાનો છે સમુદ્રમાં જઈને તો ત્યાંથી અમૃતનો ઘટ પ્રાપ્ત થશે, ऐसा कुछ नहीं है। अमृत प्राप्ति में जितने प्रतिबंधक हैं उनको दूर करना है। हम स्वयं ही आनंद स्वरूप हैं, स्वयं ही अमृत स्वरूप हैं। अस्ति ब्रह्मेति चेत वेदो परोक्षम ज्ञानमेव तत्, अहम ब्रह्मेति चेत वेदो साक्षात्कारः स उच्यते। जब तक हम ये जानेंगे कि वहाँ ईश्वर है, वहाँ ईश्वर है, वहाँ ईश्वर है, तब तक हम ईश्वर को खोजेंगे। ये परोक्ष ज्ञान है हमारा। अपरोक्ष ज्ञान क्या है कि जिसे हम खोज रहे हैं, हम पहले जान लें कि हम कौन हैं, को हम। बस अगर ये जान लिया कि हम कौन हैं, तो खोज हमारा हमारा अन्वेषण खत्म, हमारा रिसर्च, हमारा शोध पूरा हो गया समझ लीजिए। और उसी को पूरा करने के लिए मनुष्य देह प्राप्त हुई है। यह क्षमता, यह योग्यता मनुष्य की देह में है। कल और अपने लोग सत्संग करेंगे <laughs> और कल विदाई समारोह है, क्योंकि सत्रह तारीख को कोई बता रहे हैं कि पूर्णिमा सत्रह, देख लेना सत्रह को पूर्णिमा है कि अठारह को है? अठारह को है, अच्छा अच्छा, ठीक ठीक है। तो कल और सत्संग होगा, फिर दो दिन हम अपने गले को शांति देंगे, क्योंकि उन्नीस तारीख से फिर प्रवचन है कहीं ना कहीं। <laughs> तीन दिन बाद। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम,
श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय राम।
प्यारे जरा तो मन में विचारो,
प्यारे जरा सो मन में विचारो,
क्या साथ लाए क्या ले चलोगे।
क्या साथ लाए क्या ले चलोगे।
जाता सदा साथ यही पुकारो,
जाता सदा साथ यही पुकारो।
गोविंद दामोदर माधवेति,
गोविंद दामोदर माधवेति।
गोविंद दामोदर माधवेति।
गोविंद दामोदर माधवेति।
हे कृष्ण हे माधव हे सखेति।
हे कृष्ण हे माधव हे सखेति।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे,
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी।
हे नाथ नारायण वासुदेव।
हे नाथ नारायण वासुदेव।
द्वारकाधीश भगवान की, आनंद भगवान की, पीठद्वयाधीश्वर सद्गुरुदेव भगवान की, हर हर महा।
जय हो, जय हो, જય હો। આપણે સૌ કૃતજ્ઞતા ભાવ સાથે જોરદાર તાળીઓથી સ્વાગતના અભિનંદન કરશું।